Hello friends, this is Preeti Tiwari. तो आज मैं आपको बताऊंगी कि how to solve circular based puzzle. जो सर्कुलर वाली puzzle होती है उन्हें कैसे सॉल्व करना है। हमारे पास एक क्वेश्चन है, eight people A B C D E F G and H are sitting around a circular table, not necessarily in the same order. ठीक है, some of them are facing inside the centre और some of them are facing outside the centre. ऐसे केसेस में हमें हमेशा दो पॉसिबिलिटीज़ तो लेकर ही चलनी है। और इन, इन केसेस में मतलब आप पूरी puzzle पहले को पहले पढ़ लेंगे, उसके बाद सॉल्व करेंगे। Three persons are sitting between D and F and both are facing opposite direction to each other. C is sitting third to right of E, who is sitting opposite to A. E is sitting second to right of D and F and faces the opposite direction as F faces. ठीक है, G is neighbour, uh, of both E and D and faces away from the centre. B faces towards the centre. G sits third to left of A. हमें पूरी puzzle पढ़ने के बाद ये पता चल रहा है कि ई के बारे में जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो सबसे ज़्यादा मतलब हैं और ई के, ई से हम सॉल्व कर सकते हैं। और जब भी ऐसी puzzle आएंगी तो आपको हमेशा नॉर्थ साइड से लेके चलना है, तो हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट आपकी puzzle सही जाएगी। देखो यहाँ पे नॉर्थ ले लिया, ई से हमने स्टार्ट कर दी puzzle, क्योंकि ई के बारे में सबसे ज़्यादा हमारे पास इन्फॉर्मेशन है, इसलिए हमने ई से स्टार्ट की है। तो C sitting third to right of E, तो सी यहाँ पे आ गया, वन टू थ्री, सी यहाँ पे आ गया। अब E who is sitting opposite to A, तो ए यहाँ पे आ गया हमारा और ए यहाँ पे आ गया हमारा। E sitting second to right of D. अब देखो डी की पॉसिबिलिटी हमारे पास दो बन जाएगी, एक हम इनसाइड फेस ले लेंगे और एक, एक साइड में हम आउटसाइड फेस में ले लेंगे। तो इसीलिए हमेशा दो पॉसिबिलिटी तो मिनिमम आपको बना के चलनी ही है। तो ये क्या है, E sitting second to right of D, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, अ, यहाँ पे ऐसे हो जाएगा डी, इसने आउटसाइड फेस कर लिया। ठीक है, और एंड एफ, अ, मतलब E sitting second to right of D and F and faces the opposite direction, मतलब एफ वा-, एफ से भी एफ अपोजिट है, तो एफ वाला यहाँ हो गया और इसमें एफ वाला यहाँ पे हो गया। I hope this is visible to you. ठीक है, उसके बाद and face the opposite direction as F faces, मतलब उसने अपोजिट डायरेक्शन फेस किया है ई ने, मतलब ई ने अंदर तो एफ ने बाहर, या फिर एफ ने अंदर तो ई ने बाहर, तो इसमें तो दोनों ही अंदर अंदर हो गए, तो ये पॉसिबिलिटी हमारी कैंसिल होगी। उसके बाद G is Neighbour of both E and D, मतलब जी यहाँ पे आ गया, जी दोनों का नेबर है, and faces away, away face कर रखा है उसने। B faces towards the centre, G sits third to left of A. ठीक है, बी को अभी हम साइड में रखेंगे, पर जो हमारे पास पॉसिबिलिटी है, इंफॉर्मेशन है सॉरी, वो हम पुट कर देंगे। G sit third to left of A, तो मतलब कि third to left of A, तो इसका मतलब इसने नॉर्थ साइड फेस कर रखा है, इसीलिए जी यहाँ पर बैठेगा। ठीक है, उसके बाद A who is sit, who is third to right of H, मतलब एच के यहाँ पर ही आएगा और एच ने नॉर्थ कर रखी होगी तभी ऐसे यहाँ पे जाएगा। अब, अब बी के लिए यही जगह बची और बी ने कैसा फेस कर रखा है, टुवर्ड्स द सेंटर। ठीक है, उसके बाद B and C faces the opposite direction, B और सी ने अपोजिट डायरेक्शन फेस कर रखा है, मतलब इसने टुवर्ड्स द सेंटर है तो ये अवे द सेंटर। ठीक है, और C sit second to left of B, ये हमारा प्रूफ भी हो गया कि सी जो है वो बी के सेकंड लेफ्ट में बैठा है। तो आई होप ये आपको समझ आ गई। तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.